चलिए आज भेजा बनाते हैं। गुजरे दिनों बकरा ईद थी, इसलिए बहुत लंबा गैप हो गया। ये मैंने एक भेजा लिया है बकरे का। इसको अच्छे से पहले आपने वॉश करना है, उसके बाद उसे बॉईल करना है नमक डाल के पानी में और फिर ड्रेन करने रख देना है। अब आपको करना है three, two to three tablespoon of oil गरम और उसमें एक प्याज डालनी है मीडियम स्लाइस की, मीडियम साइज़ की स्लाइस की हुई और उसको हल्का गुलाबी होने तक भून लेना है। मीनवाइल आपको लेना है ginger paste, garlic paste one teaspoon each और एक टीस्पून ही कुटी हुई मिर्चें। अगर आप मिर्ची ज़्यादा खाते हैं तो आप वन एंड हाफ़ टी स्पून ले लें। One and half teaspoon of मैंने दही लिया है और इसको मैं अक्सर दही ऐसे फोक से फेंट लेती हूँ तो वो ग्रेवी में डालने के बाद उसके लम्स नहीं बनते हैं। ये देखिए गोल्डन हो गई है जो प्याज है यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था। उसके बाद हम इसमें डालेंगे जिंजर Garlic paste और ये जो Crushed कुटी हुई मिर्चें थी उसको डाल के हम इसमें कुछ थ्री टू फोर मिनट्स तल लेंगे। तो ये जो चटनी सी रहती है ये अच्छे से तल जाती है। ज़रा सा ही बनता है भेजा बकरे का, इसको आप नाश्ते में बनाएं तो बहुत अच्छा रहेगा और ये बड़ी झटपट सा बन भी जाता है। पराठों के साथ भी अच्छा लगता है, रोटी के साथ भी अच्छा लगता है। आप चाहें तो बन सेक लें, उसके साथ भी बहुत अच्छा लगेगा। अब देखिए मैंने इसमें जिंजर Garlic paste और मिर्चें डाली, तीन चार मिनट उसे भूना और उसके उसके बाद उसकी शक्ल कुछ यूँ हो जाती है। उसके बाद आपने इसमें दही डाल देना है फिटा हुआ। पहले दही को अच्छे से फेंट लेंगे आप तो किसी भी ग्रेवी में उसके लम्स नहीं बनेंगे, आप परेशान नहीं होंगे। तो पहले ही फोक से उसे आप विस्क कर लें और उसके बाद ऐड करें। दही डालने के बाद देखिए कितना ग्लॉसी ग्लॉसी सा हो जाता है जो ग्रेवी रहती है वो। उसको मैंने तो दो तीन मिनट fry किया था और उसके बाद ये भेजा जो बॉइल्ड और ड्रेन्ड है उसको मैंने डाल के इसमें थोड़ी देर तल लेना है। कुछ तीन चार मिनट आप इसको जब तलेंगे उसके बाद आप इसमें ऐड करिए Salt. हम लोगों ने वन tspn से थोड़ा सा कम लिया था, छोटा सा ही होता है भेजा, ज़्यादा नमक इसमें डालना भी नहीं रहता है। अब देखिए ये ऊपर झाग झाग सा जो आ रहा है ना, मतलब कि भेजा जो है ये रेडी हो गया है। अब निकालने से निकालें तो इसमें ऊपर से बारीक कटा हरा धनिया डालें, चाहे तो हरी मिर्ची भी डालें और एंजॉय करें।